Assalamu alaikum. So today in this video we'll talk about Pakistan-Russia relations. We'll not really talk about the current affairs, बल्कि हम इसे Pakistan अफेयर्स के टॉपिक के तौर पर कवर करेंगे। All right, so let's begin with it. So जब भी हम यूएसएसआर और यूनाइटेड स्टेट्स की बात करते हैं तो इन दोनों कंट्रीज़ के रिलेशंस की बात शुरू होती है from the era of Cold War. आप जानते हैं कि जैसे ही वर्ल्ड वॉर टू ओवर हो जाती है तो उस दौरान यूएसएसआर और यूनाइटेड स्टेट्स के रिलेशंस जो पहले अच्छे हुआ करते थे वो बाद में स्ट्रेन हो जाते हैं, ठीक है। एंड आहिस्ता आहिस्ता डिटोरिएट होते होते एक वक्त आता है कि इन दोनों कंट्रीज़ के बीच एक कोल्ड वॉर स्टार्ट हो जाती है, which starts from 1945 to up till uh, 1991 when Russia USSR disintegrates. All right. So अब हम उस दौर से uh, Pakistan और Russia के रिलेशंस की बात करें तो you know कि 1947 में इंडियन सब कॉन्टिनेंट की पार्टीशन होती है, जिसके नतीजे में Pakistan वजूद में आता है on fourteen of August 1947। All right, and उसके फ़ौरन बाद you know के मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ के साथ Pakistan ने डिप्लोमेटिक रिलेशंस इस्टेब्लिश किए। उसी तरह यूएसएसआर और यूएस के साथ भी रिलेशंस कायम किए गए। एंड इनिशियली Pakistan ने नॉन अलाइनमेंट की पॉलिसी अडॉप्ट की हुई थी, क्योंकि ये वो दौर था जब दुनिया में दो सुपर पावर्स मौजूद थी। और यहाँ पर जो ख़ास बात थी वो ये थी कि there was और you can say ideological conflict, ठीक है। USSR was a communist state, जबकि यूनाइटेड स्टेट्स वाज कैपिटलिस्ट, ठीक है। सो यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स का ये कंसर्न था कि कम्युनिज़म को मज़ीद एक्सपेंड होने से रोका जाए। And at that time during the Cold War era United States ने ये पॉलिसी अडॉप्ट की of the containment of USSR, और in other words containment of communism. So initially you know कि Pakistan बहुत ज़्यादा वीक था, ना सिर्फ इकनॉमिकली बल्कि मिलिटरीली भी बहुत ज़्यादा वीक था। और uh, Pakistan के जो सिक्योरिटी कंसर्न्स थे बहुत ज़्यादा हाई थे। And that is why Pakistan was compelled to join United States. और फिर हम बाद में देखते हैं कि in 1954, I guess it was in 1954 कि जब Pakistan यूनाइटेड स्टेट्स के साथ म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट साइन करता है।
और इस म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट के अंडर Pakistan को इकोनॉमिक और मिलिट्री एड प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। और इसके अलावा जो पाकिस्तानी सोल्जर्स हैं उनको यूनाइटेड स्टेट्स की मिलिट्री की जानिब से ट्रेनिंग दी जाती है। लेकिन इस म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट का जो मेजर ऑब्जेक्टिव था that was the containment of communism. Means के ये एक डायरेक्ट जंग का ऐलान था अगेंस्ट कम्युनिज्म, और you can say it was against the Soviet Union. और क्योंकि Pakistan यूएस की इस कंटेनमेंट पॉलिसी का हिस्सा बना, it stood against the Soviet Union, that is why it invited the wrath of USSR. और ऑब्वियसली Pakistan को ये मौका नहीं मिला कि वो सोवियत यूनियन के साथ uh, अच्छे या बेहतर ताल्लुकात बना सके। इसके अलावा another thing that basically embittered the USSR against Pakistan was के उस टाइम में इन 1956 Pakistan ने यूनाइटेड स्टेट्स को पेशावर एयर स्टेशन का एक्सेस दिया, जिसका मकसद ये था कि यूएसएसआर Pakistan के उस पेशावर एयर स्टेशन को इस्तेमाल करना चाहता था for the spying activities against Soviet Union. And बाद में ये बात ऑब्वियसली यूएसएसआर को पता चली एंड ऑब्वियसली इससे सोवियत यूनियन और Pakistan के बेहतर ताल्लुकात के जो चांसेस थे वो मज़ीद ख़राब हुए। सो हम ये कह सकते हैं कि शुरू से ही Pakistan और Russia के रिलेशंस जो उनका स्टार्ट था, जो बिगनिंग थी, that was not good. और यही वजह है कि इतने डेकेड्स के बाद भी इन दोनों कंट्रीज़ में एक दूसरे के लिए मिसट्रस्ट पाया जाता है।
उसके बाद आगे बढ़ें तो 1980s में जो भी इवेंट्स हुए, those events proved to be the last nail in the coffin of Pakistan Russia relations. वो इस तरह के सोवियत यूनियन अफ़गानिस्तान में दाखिल हुई, उनके ट्रूप्स यहाँ मौजूद थे एंड उसको रोकने के लिए United States sought the help assistance of Pakistan और इसके नतीजे में billions of rupees were poured into Pakistan और इस बिलियंस ऑफ डॉलर्स से वेपन्स प्रोवाइड किए गए और फ्रीडम फाइटर्स तैयार किए गए Pakistan में, ठीक है, जिनको भेजा गया अफ़गानिस्तान में to fight the Soviet Union troops. तो एक तरह से वॉर कंटिन्यू रहती है for many years between the Soviet Union troops and the freedom fighters who Were jointly trained by ISI and CIA. At last इस मामले का भी एंड होता है एंड दी एंड इज़ के सोवियत यूनियन डिसइंटीग्रेट हो जाता है 1991 में। सो uh, यहाँ पर Pakistan ने यूएस के साथ एक मेजर रोल प्ले किया in expelling Soviet Union troops from Afghanistan. और इसी तरह ऑब्वियसली उस टाइम में यूनियन सोवियत यूनियन की यूएसएसआर की अपनी कुछ इंटरनल वल्नरेबिलिटीज़ भी थी जिनको यूएस ने uh, पूरे तरीके से एक्सप्लॉइट किया and at last the result was the collapse of USSR. So इस तमाम मामले में Pakistan ने एक मेजर रोल प्ले किया which further created animosity between both the countries, Pakistan and Russia. और यही वजह है कि अब भी मिसट्रस्ट पाया जाता है इन दोनों ममालिक के बीच। So over all these years Russia और Pakistan के रिलेशंस में एज सच कोई प्रोग्रेस नहीं आ पाता because there was huge mistrust and sense of animosity. All right, so उसके बाद अगर हम कोल्ड वॉर एरा के बाद की बात करते हैं, स्पेशली आफ्टर दी 9/11 इंसिडेंट, उसके बाद दोनों कंट्रीज़ के मामलात में थोड़ी बहुत हमें पेशरफ्त होती हुई नज़र आती है। वो इस तरह के आ, पहले जो रशियन प्राइम मिनिस्टर हैं उनका विज़िट होता है to Pakistan, Russian prime minister Mikhail Fradkov वो विज़िट करते हैं Pakistan. And then in 2003 president of Pakistan जो उस वक्त के थे general Pervez Musharraf, he visits Russia. तो इस तरह दोनों कंट्रीज़ के बीच में थोड़ी बहुत आइस ब्रेक होती है और कुछ मामला तय पाए जाते हैं। उसके बाद काफ़ी साल गुजरने के बाद फिर सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट होती है Pakistan Russia के ताल्लुकात में। वो इस तरह के जो रशियन डिफेंस मिनिस्टर हैं in 2014 he visits Pakistan. So basically इस विज़िट को Pakistan और Russia के बीच में फ्रेंडशिप के एरा का स्टार्ट करार दिया जाता है। वो इस तरह के Russia की तरफ से Pakistan पर से जो arms embargo, sales of defence equipment का जो एम्बार्गो लगाया जाता है, जो बैन लगाया जाता है, उसको मॉस्को की तरफ से लिफ्ट कर दिया जाता है and first ever military deal sign की जाती है बिटवीन बोथ द कंट्रीज़। और उस डील के तहत ये Russia की जानिब से कमिटमेंट कमिटमेंट की जाती है कि they will be selling M I thirty five gun ship helicopters to Pakistan. All right, so uh, this is marked as a significant uh, development in the relations of Russia and Pakistan. इसके अलावा ऑब्वियसली आप जानते हैं कि इस रीजन में Pakistan एक बहुत ही मेजर uh, एक इम्पॉर्टेंट प्लेयर है। तो Russia अगर चाहे भी तो it can not ignore Pakistan and that is why they shifted their foreign policy in favour of Pakistan.
बिकॉज़ जहाँ पे मिसट्रस्ट था रहा है Russia और Pakistan के रिलेशंस में, वहाँ पे कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट भी है काफ़ी सारे मामलात में। Like they need to work together to maintain peace and stability in South Asia. Specially they need to work towards bringing peace in Afghanistan, ताकि टेररिज्म है या एक्सट्रीमिज़म है या रिलीजियस इंटॉलरेंस है उसको जो है रूट से उखाड़ दिया जाए। ऑल राइट, इसके अलावा ऑब्वियसली 2014 की क्रीमियन एनेक्सेशन के बाद Russia ने ये भी रियलाइज़ किया कि now it should reduce its reliance on the western nations. And उसके बाद ऑब्वियसली हमने ये देखा कि Russia की फॉरेन पॉलिसी शिफ्ट होती है from west to east. And इस तमाम uh, सालों में हमने ये देखा कि किस तरह जो ये ईस्टर्न नेशंस हैं उनके साथ आहिस्ता आहिस्ता Russia अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाता है और आ, कुछ कंट्रीज़ के साथ मज़ीद अपने ताल्लुकात को मज़बूत करता है। क्योंकि ऑब्वियसली Russia ने आ, ये बात रियलाइज़ कर ली थी कि उसकी इकॉनमी हाईली डिपेंडेंट है ऑन दी एनर्जी रेवेन्यूज़। एनर्जी के एक्सपोर्ट से जो रेवेन्यू कलेक्ट होता है उस पर हाईली डिपेंडेंट है रशियन इकॉनमी। और फ्यूचर में अगर Russia को कोई ऐसा स्टेप लेना पड़ता है जो कि वेस्टर्न नेशंस की विशेस के अगेंस्ट हो, तो इन दैट केस यूएस और उसके अलाइज यूनिफाइड वे में रिस्पॉन्ड करेंगे in the form of heavy economic sanctions against Russia. तो उसके लिए ये ज़रूरी था कि Russia की इकॉनमी की जो रिलायंस है एंड डिपेंडेंस है ऑन दी वेस्टर्न नेशन उसको काफ़ी हद तक रिड्यूस किया जाए। So that is the reason कि क्यों हमें Russia की फॉरेन पॉलिसी में एक मेजर शिफ्ट देखने को मिला। एक और सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट हमने ये भी देखी कि आप जानते हैं कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो कि एक बहुत ही मेजर रीजन रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, जिसमें ये पोटेंशियल मौजूद है कि वो फ्यूचर में नेटो की तर्ज का कोई एक ऑर्गेनाइजेशन बन जाए, ठीक है। तो आ, इस ऑर्गेनाइजेशन के उम्मीदवार थे दोनों, इंडिया और Pakistan. And finally in 2018 एससीओ में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में इंडिया और Pakistan की परमानेंट मेंबरशिप को एक्सेप्ट कर लिया गया। सो, Pakistan की मेंबरशिप के एक्सेप्टेंस में एक ही हर्डल था, that was unwillingness from Russia. लेकिन फिर ऑब्वियसली जब ताल्लुकात थोड़े थोड़े बेहतर हुए तो फिर Russia uh, ने बैक ऑफ किया एंड इस तरह शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के अंदर इंडिया और Pakistan को भी शामिल कर लिया गया, which was in itself a very important development. And आगे हम uh, चल के ये भी देखेंगे कि किस तरह एससीओ का जो एक मेजर कंपोनेंट है रैट्स, जिसे कहा जाता है रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर, उसके तहत किस तरह दोनों कंट्रीज़ के बीच में, Pakistan और Russia के बीच में कोऑपरेशन की जाती है, ठीक है।
सो 2014 ऑनवर्ड्स हम देखते हैं कि Russia और Pakistan के बीच में बायलैटरल कॉपरेशन जो है मज़ीद बढ़ता है in the political, economic and also the military domains. और स्पेशली हमने ये देखा कि किस तरह इन दोनों कंट्रीज़ के बीच में जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइजेज कंडक्ट की जाती हैं। सो, अगर हम उनका नाम लें तो one is Druzhba military joint military exercise जो कि की गई थी इन 2016। उसके बाद 2017 में दूसरी मिलिट्री एक्सरसाइजेस की जाती हैं जिनको नाम दिया गया Druzhba 2 and in also 2018 Druzhba 3 के नाम से एक्सरसाइजेस की जाती हैं। And again in 2019 there were also some other joint military exercises conducted uh, by the name of Druzhba 2019. All right, so ये तमाम डेवलपमेंट्स हमें बताती हैं of the uh, strategic partnership between both the countries. So उसके अलावा जैसे हमने शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के एक मेजर कंपोनेंट की बात की, that is रैट्स, जिसको कहा जाता है रीजनल एंटी टेररिस्ट स्ट्रक्चर। तो इसमें बेसिकली तमाम कंट्रीज़, रीजनल कंट्रीज़ के बीच में कॉपरेशन की जाती है, जिसका इंटेलिजेंस शेयरिंग की जाती है ताकि जो टेररिस्ट हैं एक्टिविटीज़ हैं उनको कर्ब किया जाए, जो एक्सट्रीमिज़म है उसको एलिमिनेट किया जाए, ठीक है। तो इस हवाले से इस प्लेटफॉर्म पर इन रीजनल कंट्रीज़ के बीच में इंटेलिजेंस शेयरिंग की जाती है और कोऑपरेशन की जाती है for the mutually beneficial objectives, ठीक है। तो इसमें बेसिकली Russia ने Pakistan की एक्सपर्टीज़ सीक की। लाइक वी नो कि Pakistan ने मेजर मिलिट्री ऑपरेशंस किए against terrorism, like we know ज़रब अज़ब और रद्दुल फसाद मिलिट्री ऑपरेशंस किए गए Pakistan की जानिब से, ताकि इन टेररिस्ट के जो सेफ हेवंस हैं उनको ख़त्म किया जाए और जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ हैं उनको पूरे तरीके से ओवरकम कर लिया जाए, ठीक है। तो ये Pakistan के सक्सेसफुल मिलिट्री ऑपरेशंस हैं। तो इन सक्सेसेस को देखते हुए Pakistan, Russia actually sought Pakistan expertise from its successful campaigns against terrorism and extremism in the region. All right, so you can see के how these relations uh, have been changing over time. इसके अलावा दोनों कंट्रीज़ का uh, की इस मामले में भी कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट था uh, और है कि किसी तरह अफ़गानिस्तान को एक पीसफुल रीजन बनाया जाए, क्योंकि आप जानते हैं कि I S I S S I और I S के पी ये तमाम जो हैं टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो कि ऑपरेट करती हैं अभी अफ़गानिस्तान में। तो यहाँ पर ऑब्वियसली इन जो रीजनल कंट्रीज़ हैं काफ़ी सारे उनके सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं।
और जो रीजनल कंट्रीज़ हैं स्पेशली जो इन अफ़गानिस्तान को बॉर्डर करते हैं, वो इस मामले में ज़रूर कोऑपरेट करते हैं कि किसी तरह इन टेररिस्ट टेंडेंसीज़ को एलिमिनेट किया जाए और अफ़गानिस्तान में पीस और स्टेबिलिटी लाई जाए, क्योंकि that is the key to regional peace. और ऑब्वियसली जब अफ़गानिस्तान में यूएस के ट्रूप्स अभी भी मौजूद थे, नेटो ट्रूप्स मौजूद थे, तब Russia की जानिब से Pakistan के जो सॉल्यूशन है, कॉन्फ्लिक्ट की रेजोल्यूशन का जो सॉल्यूशन था कि निगोशिएशंस के थ्रू जो भी ये तालिबान और अफ़गान गवर्नमेंट का इशू था उसको रिज़ॉल्व किया जाए, तो इस Pakistan के इस आइडिया को सेकंड किया गया बाय Russia, क्योंकि जो यूएस की स्ट्रैटेजी थी वो बहुत बुरे तरीके से फेल हो चुकी थी in bringing peace in Afghanistan. All right, इसके अलावा वॉर ऑन टेरर में Pakistan के जो भी सेक्रीफाइसेस रहे हैं उनको Russia की जानिब से एक्नॉलेज किया जाता है ओपनली। अदर देन दैट जो यूएस का यूएस की जानिब से ये कहा जाता है Pakistan को कि डू मोर, तो यूएस की इन डिमांड्स को Russia ओपनली रिजेक्ट करता है। इसके अलावा Russia ने यूनाइटेड स्टेट्स को टाइम एंड अगेन ये वार्न भी किया है to avoid any misadventure in the region जो कि इस रीजन की सिक्योरिटी को स्टेक पे लाए। ऑल राइट, और साथ ही हम ये भी देख सकते हैं कि जो चाइना का प्रोजेक्ट है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव और उसका जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट है Pakistan के अंदर, that is China Pakistan economic corridor, तो उसमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है कि वो रीजनल कनेक्टिविटी को फैसिलिटेट करे, ठीक है। और इससे ख़ास तौर पर जो रीजनल स्टेट्स हैं उनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा होगा इन ट्रेड, ठीक है। तो इसमें भी Pakistan एक मेजर प्लेयर है, तो दैट इज़ वाई Russia की जानिब से Pakistan को सपोर्ट किया जाता है एंड Cpec को भी सपोर्ट किया जाता है, because there is a realization कि it can play a significant role in the socio-economic uh, development and regional connectivity in the South Asian region. और उससे Russia को बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, वो इस तरह के it will gain direct access to the warm waters. और स्पेशली अगर Cpec का प्रोजेक्ट, BRI का प्रोजेक्ट कामयाब हो जाता है काफ़ी हद तक, तो इस ईस्टर्न रीजन से यूएस और उसके जो वेस्टर्न एलाइज हैं उनका इन्फ्लुएंस काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएगा, मिनिमाइज़ हो जाएगा। So obviously that is the one thing that Russia look forwards to. अब अगर हम Russia के रोल की बात करें इन अफ़गानिस्तान के how it played its role for peace in Afghanistan, specially the after US troops withdrawal, तो हम जानते हैं कि uh, जैसे ही यूएस ट्रूप्स विड्रॉल मुकम्मल हो गया तो उसके बाद Russia खुशी का इजहार करते हुए स्टेटमेंट देता है कि अमेरिका नो लॉन्गर मैटर्स।
सो अफ़गान इशू को पीसफुली रिज़ॉल्व करने के लिए Russia ने जो एफ़र्ट्स किए उनमें ये भी है कि 2018 ऑनवर्ड्स मॉस्को ने काफ़ी सारे तालिबान ऑफिशियल्स को होस्ट किया for the peace talks, which obviously did not prove to be really fruitful. लेकिन इस तरह मॉस्को की जो डिप्लोमेटिक स्टैंडिंग है इन द रीजन वो काफ़ी इम्प्रूव हुई। इसके अलावा हम मज़ीद देखें कि जैसे ट्रोइका प्लस की कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज़ की जाती है, other than that Beijing conference, Moscow conference, तो ये वो तमाम एफ़र्ट्स किए जाते हैं जिसमें Pakistan और Russia अपना मेजर रोल प्ले करते हैं for regional peace and also stability in Afghanistan. All right, other than that हमने ये भी देखा कि uh, जैसे ही यूएस ट्रूप्स विड्रॉल हो जाता है और अफ़गानिस्तान के जो अफ़गान रिज़र्व बैंक के एसेट्स हैं उनको फ्रीज़ कर दिया जाता है, तो then there was looming threat of the humanitarian catastrophe, ठीक है। तो उसको अवॉइड करने के लिए वी सॉ कि किस तरह Pakistan ओआईसी की कॉन्फ्रेंस, दो कॉन्फ्रेंसेस अरेंज करता है एंड उन दोनों का मकसद ये होता है कि किसी तरह अफ़गानिस्तान के लोगों को, वहाँ के कॉमन मैन को सपोर्ट किया जाए, ठीक है, ताकि ये जो लूमिंग ह्यूमैनिटेरियन कैटास्ट्रफी है उसको हम अवॉइड कर सकें। ऑल राइट, सो इन कॉन्फ्रेंसेस की ख़ास बात ये थी कि इसमें पी फाइव नेशंस और जो यूरोपियन यूनियन के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनको भी होस्ट किया गया। और अगर हम ये देखें कि एक डिस्टेबलाइज्ड और अनस्टेबल अफ़गानिस्तान से Russia को क्या थ्रेट है, तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि अफ़गानिस्तान में अब भी सेफ हेवंस मौजूद हैं of the terrorist organisations like I S K P and I M U. ये आई एस के पी और specially I M U, that is Islamic Movement of Uzbekistan, इनका जो नेक्सस है वो बहुत बड़ा थ्रेट है to the Central Asian republics and also the Russia. All right, so यहाँ पे Russia का ये मकसद है कि अफ़गानिस्तान की स्टेबिलिटी में कंट्रीब्यूट करके तालिबान की सपोर्ट के साथ इन टेररिस्ट ग्रुप्स को एलिमिनेट किया जाए, ताकि ये जो थ्रेट पोज करते हैं टू देयर नेशनल सिक्योरिटी वो बिल्कुल ही ख़त्म हो पाए। ऑल राइट, और वैसे भी अगर तालिबान गवर्नमेंट रीजनल और अपनी नेबरिंग कंट्रीज़ के साथ कोऑपरेशन में काम करते हैं, कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं और उनके कंसर्न्स को एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं, तभी इनके आपस में अच्छे ताल्लुकात बन पाएंगे, जो कि ऑब्वियसली डायरेक्टली कंट्रीब्यूट करेगा towards the regional peace and security and stability. All right, so यहाँ पर हम ये क्लियरली देख सकते हैं कि मल्टीपल डोमेन्स में Russia और Pakistan अपने ताल्लुकात को बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं and how they are willing to further strengthen their partnership. All right, इसके अलावा अगर हम दोनों कंट्रीज़ के बीच में मज़ीद कोऑपरेशन देखें तो हम ये बात जानते हैं कि 2021 में Pakistan और Russia दोनों एक गैस पाइपलाइन प्रोजेक्ट साइन करते हैं, जिसे कहा जाता है Pak Stream gas pipeline project and it's most commonly known as North South South gas project. All right, so ये जो है पैक्ट साइन किया गया लास्ट ईयर, जिसके तहत uh, ये डिसाइड किया गया कि there will be construction of eleven hundred kilometre gas pipeline from Port Qasim to Lahore, और जिसकी एस्टिमेटेड कॉस्ट बताई गई around two point three to three billion US dollars. और अगर इस प्रोजेक्ट पर काम कर लिया जाता है तो it will really facilitate gas availability and transportation within Pakistan. All right, so इसका बहुत ज़्यादा डायरेक्ट फ़ायदा पहुंचेगा Pakistan को। सो, अगर हम बिल्कुल एक रीसेंट बात करें तो हम ये जानते हैं कि रिसेंटली हमारी गवर्नमेंट ने ये बात क्लेम की, ये बात अनाउंस की कि Pakistan में जो इतने कैटास्ट्रोफिक फ्लड्स आए हैं और Pakistan को बहुत ज़्यादा उसकी क्रॉप्स को डैमेज हुआ है, तो keeping in that view Russia ने Pakistan को ऑफ़र की है for the supply of wheat and also gas, obviously at low cost. So इस तरह इन इस तमाम डिस्कशन से आप ये कंक्लूड कर सकते हैं कि किस तरह ओवर द टाइम Russia ने अपनी Foreign पॉलिसी को चेंज किया है इन फेवर ऑफ Pakistan. और ख़ास तौर पर इस Foreign पॉलिसी चेंज का मेजर मकसद यही है कि जो वेस्ट है उस पर से अपनी रिलायंस को ख़त्म किया जाए और अपनी इकॉनमी को सस्टेनेबल बनाया जाए। ऑल राइट, और specially it wants to challenge the US led Eurocentric unipolar world order. So that's all. We covered this topic as a topic of Pakistan affairs. If you found this video helpful, so please like, share, comment and subscribe to my channel. Thank you so much. Take care. Bye bye.